अब समझिए आप गैसों के द्रवीकरण की दूसरी विधि, उसका नाम है क्लाउडे विधि। तो ये है गैसों के द्रवीकरण की क्लाउडे विधि। इसका चित्र लगभग लिंडे विधि के बिल्कुल समान ही है, केवल थोड़ा सा परिवर्तन कर दिया गया है। क्या परिवर्तन है इसमें और उसमें? जो लिंडे विधि है वो जूल थॉम्सन प्रभाव सिद्धांत पर आधारित है, लेकिन क्लाउडे विधि में दोनों सिद्धांत हैं, जूल थॉम्सन इफेक्ट भी और यांत्रिक कार्य द्वारा रुद्धोष्म प्रसार, ये दोनों सिद्धांतों पर आधारित है। इसलिए गैसों के या वायु के द्रवित करने की क्लाउडे विधि सर्वोत्तम विधि मानी जाती है। इसमें अंतर क्या है, देखिए ये देख रहे हैं आप, ये एक पिस्टन से जुड़ा हुआ है सिरा। डिस्क्रिप्शन में ये आप कंप्रेशर देख रहे हैं, इस कंप्रेशर के द्वारा लगभग 200 वायुमंडलीय दाब पर गैस एक कूलर में भेजी जाती है, जिसमें ये कूलेंट भरा हुआ होता है और ये नलियां हैं इसमें टेढ़ी मेढ़ी किस लिए फैली गई हैं, इसका कारण है कि जितनी देर तक गैस इन नलियों में रहेगी उतनी देर तक ही ठंडा होती रहेगी। अगर सीधी गैस ऐसे नली के द्वारा करते तो वो सीधी निकल जाती थोड़े समय में ही बाहर। तो इसलिए ये बहुत पास-पास होती हैं। आप लोगों ने वैसे भी देखा होगा कहीं कोल्ड स्टोरेज के वहाँ तो बहुत सारे पाइप एक दूसरे के ऊपर होते हैं, उनमें से पानी टपकता रहता है, तो वो उसी लिए होता है। तो ये कूलेंट भरा होता है और कूलेंट में रहने पर ये गैस के तापमान में कुछ कमी आती है। तापमान में कुछ कमी आई हुई ये गैस एक नली के द्वारा किसमें जाती है, एडियाबैटिक चैम्बर में, अर्थात रुद्धोष्म कक्ष में। रुद्धोष्म कक्ष में ये गैस दो नलियों में बटी होती है। एक नली जेट लगे हुए स्पाइरल ट्यूब से एक सिरा जुड़ा हुआ होता है और दूसरा भाग इसका किससे जुड़ा हुआ है, एक पिस्टन से। ये जो स्पाइरल ट्यूब है जिसके अंतिम सिरे पर ये एक बारीक जेट लगा हुआ होता है, ये तेजी से उच्च दाब से जब निम्न दाब में प्रसारित होती है तो जूल थॉम्सन प्रभाव के कारण इसके तापमान में कमी आती है। तो ये सिद्धांत हो गया, दोनों सिद्धांतों पर आधारित है ये। दूसरी, ये दूसरी जो भाग है इस ट्यूब का, ये किसके द्वारा जुड़ी हुई है, पिस्टन से। ये गैस जब इसमें प्रेशर बनाएगी तो ये पिस्टन को पीछे की तरफ धकेलेगी, जिससे एक सिद्धांत है यांत्रिक कार्य द्वारा रुद्धोष्म प्रसार। इस सिद्धांत के द्वारा इस गैस के तापमान में कमी आती है और कमी आई हुई ये ठंडी गैस कहां पर, इस एडियाबैटिक चैम्बर में एकत्र हो जाती है। तो ये प्रक्रिया जब बार-बार दोहराई जाती है, बार-बार दोहराई जाती है, तो इस गैस के तापमान में कमी आ जाती है। और जब गैस का ताप उस गैस के क्रांतिक ताप के बराबर या उससे नीचे आ जाता है तो इसमें दबाव ऑलरेडी लगा हुआ है, गैस तुरंत ही लिक्विफाई हो जाती है और लिक्विफाई होकर इस एडियाबैटिक चैम्बर के निचले हिस्से में एकत्र हो जाती है, जिसे आउटलेट के द्वारा बाहर कर लेते हैं। रही बात ये कि जो गैस द्रवित नहीं होती है वो ऊपर की तरफ रहती है और वो फिर साइड ट्यूब टी के द्वारा पुनः कंप्रेसर में भेजी जाती है और फिर ये कंप्रेसर से इस तरीके से वापस उसी तरीके से। तो बार-बार जब ये प्रक्रिया दोहराई जाती है तो गैस के तापमान में कमी आ जाती है और कमी आई हुई गैस जब उसके क्रांतिक ताप से नीचे पहुंचती है तो इसके अंदर बहुत भारी दाब लगा हुआ है, ये तुरंत ही लिक्विफाई हो जाती है। ये प्रक्रिया तब तक चलती रहती है जब तक कि समस्त गैस द्रवित नहीं हो जाती है, अर्थात समस्त वायु और गैस के द्रवित होने तक ये प्रक्रिया बार-बार चलती रहती है। ये था आपका गैसों के द्रवीकरण की क्लाउडे विधि के बारे में।